हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका बैंक अकाउंट phonepe में ऐड नहीं हो रहा तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। यही सब कुछ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये प्रॉब्लम आपको आती क्यों है? आपके जो बैंक में रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस सिम से आप किसी को मैसेज सेंड करके देखिए, अपने किसी दूसरी मोबाइल पर भी कर सकते हैं ये मैसेज सेंड। ये आपका मैसेज सेंड नहीं होगा, इसी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। मैंने देखा है ये प्रॉब्लम और आती किनको है, जिनके मोबाइल में दो सिम हैं। जैसे आपके मोबाइल में दो सिम हैं, एक जियो का है और एक वोडाफोन का है, और आपका जो बैंक रजिस्टर मोबाइल नंबर वाला सिम है वो वोडाफोन का है, और आपने रिचार्ज है जो जियो में करवा रखा है अनलिमिटेड वाला, और आप इंटरनेट से इंटरनेट भी जियो का ही यूज़ कर रहे हैं और आपके वोडाफोन में रिचार्ज पैक ही नहीं है। अगर पैक है भी तो आपने 49 वाला रिचार्ज करवा रखा है और मेन बैलेंस में भी आपके पाँच दस रुपये हैं, लेकिन फिर भी आपका बैंक अकाउंट phonepe में ऐड नहीं होगा, क्योंकि कई कंपनियों ने अब अपने रूल चेंज कर दिए हैं। अगर आपने 49 वाला रिचार्ज करा रखा है तो आपको आउटगोइंग मैसेजिंग की सुविधा वहाँ पर नहीं मिलती। चाहे आप पाँच दस रुपये मेन बैलेंस भी डाल लें तब भी आपको आउटगोइंग मैसेजिंग की सुविधा वहाँ पर नहीं मिलती। कम से कम आपको 129 वाला रिचार्ज करना पड़ेगा या 199 वाला रिचार्ज करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको आउटगोइंग मैसेजिंग की सुविधा मिलेगी। और ये रिचार्ज करने के बाद जैसे ही आप phonepe में अपना बैंक अकाउंट ऐड करेंगे, आपका बैंक अकाउंट ऐड हो जाएगा, आपको फिर प्रॉब्लम नहीं आएगी। और अगर आपने ये रिचार्ज भी कर रखा है, अनलिमिटेड वाला रिचार्ज भी है और आपका बैंक अकाउंट फिर भी phonepe में ऐड नहीं हो रहा, तो उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बना रखा है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो वीडियो देख लेना। उसमें मैंने कुछ सेटिंग बताई हैं मोबाइल में, वो सेटिंग करने के बाद आपका बैंक अकाउंट phonepe में ऐड हो जाएगा। और जिनका बैंक रजिस्टर सिम BSNL का है उनके सिम में वैलिडिटी होनी चाहिए BSNL वाले सिम में, और मेन बैलेंस में भी तीन चार पे होने चाहिए। ये BSNL में मैंने देखा है एक वैलिडिटी, और अगर आपके मोबाइल में तीन चार पे बैलेंस है तो मैसेज सेंड हो जाता है, एक डेढ़ रुपया ही कटता है मैसेज का। और अगर आपका बैंक रजिस्टर सिम जियो का है तो उसमें आपका अनलिमिटेड वाला रिचार्ज होना चाहिए, और आपके मोबाइल में एक ऑप्शन होता है वोल्टी का, वो ऑप्शन भी आप ऑन ऑन करके ही रखिए, तभी हमारे मैसेज सेंड होता है और हमारा बैंक अकाउंट ऐड होता है। और किसी किसी मोबाइल में ये सेटिंग होती है, वो सेटिंग भी देख लीजिए। आप अपने मोबाइल की सेटिंग में जाइए और यहाँ पर ये देखिए लिखा हुआ है सिम कार्ड, ये सिम कार्ड पर आप क्लिक कर दीजिए।
और ये sms मैसेज, यहाँ पर देखिए आपने कौन सा सिम लगा रखा है। मेरे मोबाइल में ये दो सिम हैं, एक वोडाफोन और एक एक एयरटेल का। जो भी आपका सिम बैंक में रजिस्टर है वही सिम यहाँ पर आप लगा के रखिए डिफ़ॉल्ट में, क्योंकि हमारे उसी सिम से एक मैसेज सेंड होता है तभी जाके हमारा बैंक अकाउंट ऐड होता है। इसलिए आप भी अपना वही सिम यहाँ पर लगा के रखिए जो कि आपका बैंक में रजिस्टर है। और ये ऐसा करने के बाद आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आपका बैंक अकाउंट phonepe में ऐड हो जाएगा। और अगर आपने रिचार्ज भी करवा रखा है लेकिन आपको फिर भी अपना बैंक अकाउंट ऐड करने में प्रॉब्लम आ रही है तो उस प्रॉब्लम के लिए भी मैंने एक वीडियो बना रखा है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो वीडियो भी आप देख लेना, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए।